हेलो फ्रेंड्स, आज अपन जनरल साइंस के क्वेश्चन आंसर है उनके बारे में चर्चा करेंगे। क्वेश्चन दे रखा है कि कोशिका का शक्तिगृह या पावर हाउस किसको कहते हैं? केंद्रक, धारका, गोल्जिका या माइटोकॉन्ड्रिया। तो माइटोकॉन्ड्रिया है उसको कोशिका का शक्तिगृह या पावर हाउस कहा जाता है क्योंकि ये कोशिका के लिए आवश्यक ऊर्जा उत्पन्न करने का कार्य करेगा। कोई भी जीव है उसमें अनेक कोशिकाएं होती है और इनकी संख्या है यानी माइटोकॉन्ड्रिया है उसकी संख्या भी उनमें अलग अलग होगी। जिन कोशिकाओं को ऊर्जा की अधिक आवश्यकता होगी उनमें माइटोकॉन्ड्रिया है उसकी संख्या भी अधिक होगी और जिन कोशिकाओं को ऊर्जा की कम आवश्यकता होती है उनमें माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या भी कम होती है। अगला क्वेश्चन दे रखा है कि डीएनए के अणु के दोनों सूत्र अपने अपने नाइट्रोजनी क्षारक द्वारा किस बंध से जुड़े रहते हैं। डीएनए के अणु है उसमें चार नाइट्रोजनी क्षारक पाए जाते हैं, दो प्यूरिन और दो पिरिमिडिन। दो प्यूरिन क्षारक हैं एडिनिन और ग्वानिन और दो पिरिमिडिन क्षारक हैं थाइमिन और साइटोसिन। तो ये एडिनिन है वो थाइमिन से जुड़ेगा और ग्वानिन है वो साइटोसिन से। तो उसके बीच में कौन सा बॉन्ड पाया जाता है उसका नाम क्या होगा? तो इनके बीच जो बॉन्ड पाया जाता है उसे हाइड्रोजन बॉन्ड कहा जाता है। वाटसन एवं क्रिक ने डीएनए के मॉडल को प्रस्तावित किया। वाटसन और क्रिक के द्वारा जो डीएनए का मॉडल दिया गया था वो कब दिया गया? उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ तिहत्तर या उन्नीस सौ उनसठ। तो उन्नीस सौ तिरपन में डीएनए का मॉडल दिया गया। तो डीएनए क्या होता है कि जीवों में जो गुण पाए जाते हैं उनको एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरित करने का कार्य है वो डीएनए के द्वारा ही किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि गुणसूत्र की संरचना में सम्मिलित होते हैं। गुणसूत्र की संरचना वो किन किन से मिलकर बनी होती है? RNA histone protein, DNA histone, DNA RNA histone protein, DNA और आरएनए। तो डीएनए यानी डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक अम्ल, आरएनए राइबोन्यूक्लिक अम्ल और हिस्टोन प्रोटीन, इन तीनों से मिलकर किसका निर्माण होता है? गुणसूत्र की संरचना का निर्माण होगा। आरएनए अणु में थाइमिन के स्थान पर पाए जाने वाला नाइट्रोजनी क्षारक है। आरएनए अणु है उसमें थाइमिन के स्थान पर कौन सा नाइट्रोजनी क्षारक पाया जाता है? डीएनए होता है उसमें एडिनिन, ग्वानिन, थाइमिन और साइटोसिन होता है और आरएनए है उसमें उसमें हो जाएगा एडिनिन, ग्वानिन और थाइमिन के स्थान पर यूरेसिल पाया जाता है और साइटोसिन। तो कौन सा आंसर होगा? यूरेसिल। अगला क्वेश्चन दे रखा है मानव कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या होती है। मानव है उसमें गुणसूत्रों की संख्या कितनी पाई जाती है? बीस, छत्तीस, छियालीस, छियानवे। तो आपको पता है कि मानव में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? छियालीस होती है। अगर ये पूछा जाए कि कितनी जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं तो तेईस जोड़ी गुणसूत्र होंगे। बाईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं वो नर और मादा में समान होते हैं, उन्हें ऑटोसोम कहा जाता है। और तेईसवां जोड़ी गुणसूत्र होता है वो हेटेरोसोम या विषमजात या उसे लिंग गुणसूत्र भी कहते हैं। वो तेईसवां जोड़ी गुणसूत्र है वो नर में होता है एक्स वाई और मादा में होता है एक्स एक्स। अगला क्वेश्चन है, किसी कोशिका की कौन सी कोशिकाओं को कोशिका का पावर हाउस के रूप में जाना जाता है? तो अभी पढ़ा था कि कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को। किसी कोशिका का कौन सा कोशिकांग अपशिष्ट निपटान में मदद करता है? जब कोई कोशिका नष्ट हो जाए या क्षतिग्रस्त हो जाए तो अपघटन का कार्य है वो कौन सा कोशिकांग करेगा? लाइसोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, अंतःप्रद्रव्य जालिका या गोल्जी कॉम्प्लेक्स। तो लाइसोसोम है, इसमें एक पाचक एंजाइम पाया जाता है जो कोई भी कोशिका वो क्षतिग्रस्त हो जाए या मृत हो जाए तो उसका अपघटन का कार्य कर लेता है। तो इसे इसलिए इसे आत्मघाती थैली भी कहा जाता है। लाइसोसोम को आत्मघाती थैली भी कहा जाता है। कोशिका की आंतरिक परत जो डिंबावस्था अवधि के दौरान विकसित होती है कौन सी है? जो आंतरिक परत है जो डिंबावस्था अवधि के दौरान विकसित होगी तो ब्लास्टोसिस्ट है वो इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि डिंब के बाह्य चरम परत से बनता है। कि डिंब के बाह्य चरम है वो कौन सी परत के द्वारा निर्मित होगा? पाचन तंत्र, परिसंचरण तंत्र, कंकाल तंत्र या नाड़ी संस्थान। तो नाड़ी संस्थान के द्वारा डिंब के बाह्य चरम परत का निर्माण होता है। प्लाज्मिड उपस्थित होते हैं। प्लाज्मिड है किसमें उपस्थित होते हैं? लाइकेन, बैक्टीरियोफेज, बैक्टीरिया या वायरस। तो बैक्टीरिया है उसमें प्लाज्मिड उपस्थित होते हैं। एक जीवाणु कोशिका प्रत्येक मिनट विभाजित होती है। एक जीवाणु कोशिका है वो प्रत्येक मिनट विभाजित होती है और एक प्याला भरने में एक घंटा लगता है। आधा प्याला भरने में कितना समय लगेगा? उनसठ मिनट लगेंगे। क्रेब्स चक्र संपन्न होता है। क्रेब्स चक्र पाया जाता है वो किस में संपन्न होगा? केंद्रक, माइटोकॉन्ड्रिया, कोशिका द्रव्य या हरित लवक। तो माइटोकॉन्ड्रिया है उसमें क्रेब्स चक्र संपन्न होता है। माइटोकॉन्ड्रिया का जो मैट्रिक्स भाग होता है उसमें क्रेब्स चक्र संपन्न होता है। माइटोकॉन्ड्रिया क्या एक दोहरी झिल्ली आवरण कोशिकांग होता है तो उसकी आंतरिक झिल्ली के अंदर मैट्रिक्स पाया जाता है, उस मैट्रिक्स में ही कोशिका चक्र संपन्न होता है। निम्न में से लिंग गुणसूत्रों में कौन सा संयोजन का परिणाम नर संतति होगा? कि तेईसवां जोड़ी गुणसूत्र है वो कौन सा पाया जाएगा जो नर होगा? तो नर में अपन ने अभी देखा था एक्स वाई गुणसूत्र होते हैं, तो एक्स और वाई गुणसूत्र होगा तब वह नर संतति होगा, तो ऑप्शन बी सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि क्रोमोसोम किन से मिलकर बना होता है? यानी क्रोमोसोम जो गुणसूत्र होते हैं वो किन से मिलकर बना होता है? डीएनए, आरएनए, कार्बोहाइड्रेट या लिपिड। तो डीएनए है उससे मिलकर किसका निर्माण होता है? क्रोमोसोम या गुणसूत्र का निर्माण होता है। प्राणी कोशिका में कौन से आरएनए की प्रचुरता होती है? जो आरएनए होता है कौन से आरएनए उसकी प्रचुरता सबसे मात्रा ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है? तो आरएनए तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है एमआरएनए यानी मैसेंजर आरएनए कहा जाता है, एक होता है टीआरएनए ट्रांसफर आरएनए, एक होता है आरआरएनए यानी राइबोसोमल आरएनए। जो एमआरएनए होता है वो एक कोशिका में कुल आरएनए का तीन से पाँच परसेंट होता है और जो टीआरएनए होता है वो सोलह से अठारह परसेंट होता है, जबकि आरआरएनए वो एक कोशिका में कुल आरएनए का अस्सी परसेंट होगा। तो इसमें से कौन सा होगा कि जो प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? आरआरएनए, जिसे राइबोसोमल आरएनए भी कहा जाता है। टू एन प्लस वन गुणसूत्र अवस्था कहलाती है। टू एन प्लस वन गुणसूत्र अवस्था है वह कौन सी कहलाएगी? मोनोसोमिक, मोनोप्लोइडी, ट्रिप्लोइडी, ट्राइसोमिक। तो ट्राइसोमिक अवस्था है वो टू एन प्लस वन गुणसूत्र अवस्था कहलाती है। डीएनए में कौन सा नाइट्रोजनी क्षारक अनुपस्थित होता है? डीएनए में अभी देखा था आपने चार नाइट्रोजनी क्षारक पाए जाते हैं, एडिनिन, ग्वानिन, थायमिन और साइटोसिन। तो इनमें से कौन सा होगा? यूरेसिल है वो नहीं पाया जाता है। यूरेसिल किस में होता है? आरएनए में पाया जाता है। डीएनए से आरएनए का बनना क्या कहलाता है? डीएनए है उससे आरएनए बनेगा तो इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन, प्रतिलिपिकरण, उत्परिवर्तन। तो इस प्रक्रिया को ट्रांसक्रिप्शन कहा जाता है। किस वैज्ञानिक ने वंशागति का गुणसूत्रीय सिद्धांत प्रस्तुत किया था? वंशागति का गुणसूत्रीय सिद्धांत है वो किस वैज्ञानिक के द्वारा दिया गया? लेमार्क, डार्विन, हुकर, सटन। तो सटन नामक वैज्ञानिक थे, उन्होंने वंशागति का गुणसूत्रीय सिद्धांत है वो प्रस्तुत किया। आनुवंशिकी विज्ञान की मूल इकाई है। आनुवंशिकी विज्ञान है उसकी मूल इकाई आपको पता है कि जीन कहलाती है। चौसठ कोशिकाओं के निर्माण में कितने समसूत्री विभाजन की आवश्यकता होती है? चौसठ कोशिकाएं बनानी है तो समसूत्री विभाजन कितने करने पड़ेंगे? समसूत्री विभाजन में जो कोशिकाएं बनेंगी उनमें गुणसूत्रों की संख्या है वह अपने जनक कोशिकाओं के समान ही होती है। तो एक समसूत्री विभाजन से दो पुत्री कोशिकाओं का निर्माण होता है। तो बत्तीस समसूत्री विभाजन करेंगे तब चौसठ कोशिकाओं का, यानी एक से एक समसूत्री विभाजन हो रहा है तो उसे दो पुत्री कोशिकाओं का निर्माण हो रहा है, तो बत्तीस समसूत्री विभाजन होंगे तो चौसठ कोशिकाओं का निर्माण हो जाएगा।
कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? कोशिका है उसमें प्रोटीन का निर्माण कहाँ होता है? गोल्जिकाय, राइबोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया या सेंट्रोसोम। तो राइबोसोम है उसको प्रोटीन निर्माण की फैक्ट्री कहा जाता है, तो निर्माण प्रोटीन का कहाँ हो जाएगा? राइबोसोम में। वास्तविक केंद्र किसमें अनुपस्थित होता है? कि केंद्र के चारों ओर जो आवरण पाया जाता है वो एब्सेंट होता है। किन में होगा? जीवाणुओं, हरे शैवाल, कवकों या लाइकेन। तो प्रोकैरियोटिक जीव है उनमें केंद्र के चारों ओर जो आवरण पाया जाता है वो एब्सेंट होता है, तो जीवाणु है वो प्रोकैरियोटिक जीव है, तो किसमें हो जाएगा वास्तविक केंद्र का अनुपस्थित? जीवाणुओं में।